हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। दोस्तों, जिस भर्ती के बारे में आज सुबह अखबार में जो जानकारी आई थी कि इस हफ्ते आ जाएगी, तो फाइनली दोस्तों इस हफ्ते नहीं, वो आज शाम को ही वो भर्ती आपके सामने आ गई है। जो दोस्तों स्पेशली भर्ती है जो कॉमर्स वाले हैं उनके लिए। बाकी दोस्तों जो लोग आर्ट्स साइड वाले हैं उनके लिए भर्ती आने वाली है, वो है भर्ती दोस्तों उत्तराखंड पुलिस की भर्ती आपके पास है, उत्तराखंड पुलिस की भर्ती आपके पास है। इसके अलावा दोस्तों पटवारी की भर्ती आपके पास है और बंदी रक्षक, जो उत्तराखंड पुलिस में बंदी रक्षक की भर्ती होती है तो वो भर्ती आपके पास है। इसमें आपको निराश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बाकी आप लोगों ने जो और हैं, बाकी ये भर्ती सिर्फ कॉमर्स वालों के लिए है, इनके लिए स्पेशली भर्ती आई हुई है। लगभग लगभग इसमें 500 से ज़्यादा पदों पर है, 541 पदों पर ये भर्ती है। बाकी जो और हैं जैसे कि आर्ट साइड वाले हैं उनके लिए तो आठ सौ चौवन पदों पर बी डी ओ बी पी डी ओ आपने भरा होगा। और इसके अलावा कनिष्ठ सहायक है आपके पास। बाकी पटवारी 460 पदों के आसपास पटवारी आप मान सकते हैं दोस्तों, पटवारी भी काफ़ी अच्छी जॉब है और इसमें भी सैलरी अच्छी लेवल की है। बाकी जो ये भर्ती आई हुई है ये सिर्फ कॉमर्स वालों के लिए। तो चलिए दोस्तों पूरा नोटिफिकेशन इसको अगर आप कॉमर्स वाले हैं तो उन तक ज़रूर अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि विज्ञापन प्रकाशन की तिथि, तो ये है पाँच दो दो हज़ार इक्कीस, यानी कि आज की डेट है। ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ की तिथि 10 तारीख से आप इसमें आवेदन कर पाएंगे और ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि ये रहेगी आपकी 26 मार्च 2021 को। और नेट बैंकिंग ये अट्ठाईस तीन को। परीक्षा का अनुमानित समय जुलाई में, जैसा कि मैंने आपको सुबह की वीडियो में बताया था कि जो जुलाई तक इसमें आपकी परीक्षा भी हो जाएगी। तो इसी तरह से दोस्तों कभी भी किसी माह में, मतलब कि फरवरी लास्ट या फिर मार्च स्टार्टिंग तक आपको पटवारी और उत्तराखंड पुलिस की भर्ती ये सब भी आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि आयोग अब सब कुछ जल्दी होने लगा। कई लोग कहेंगे आचार संहिता लग जाएगी, फिर क्या, अरे आचार संहिता मतलब कि लगभग चार पाँच साल के लिए थोड़ी नहीं लग रही है भर्ती, तो ये तो पूरी हो ही जाएंगी। तो उपयुक्त परीक्षा अभ्यर्थियों के चयन हेतु आयोग द्वारा वस्तुनिष्ठ प्रकार की ऑफलाइन परीक्षा या ऑनलाइन कराई जा कराई जा सकती है। अब दोस्तों सबसे पहले जो इसमें सिर्फ एक ही पद है सामान्य के लिए, और जो सबसे बड़ी सैलरी होती है uksssc के द्वारा वेतनमान सात का, ये इसमें दिया जाएगा। और सब में सब में जो आयु सीमा है लगभग इक्कीस से बयालीस के बीच में रखी गई है। और राजपत्रित स्थायी अंशदायी पेंशन युक्त सिर्फ इसमें एक ही पद है। बाकी इसमें आपको वीकॉम या सरकार द्वारा यहाँ पर बताया गया कि अंग्रेजी टंकण या हिंदी पर चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा ये होना चाहिए। और लिखित परीक्षा में समान प्राप्त करने वाले आयु में ज्येष्ठ अभ्यर्थी को, माना इसमें कोई बाईस साल का लड़का कोई निकलता है और मतलब कि माना अट्ठाईस साल का भी, दोनों के अंक सेम है, तो जो अट्ठाईस का है उसको दी जाएगी। इसी तरह से कोई छत्तीस का है, कोई चालीस का है, तो उनको पहले इसमें दी जाएगी। तो लिखित परीक्षा आपकी दो घंटों की होगी। आप देख सकते हैं दोस्तों जो सहायक लेखाकार का परीक्षा कराया गया था अभी उनतीस नवंबर को, बाकी और भी जो पुराने पेपर हुए हैं उस आधार पर ही आपको करना है। इसमें आपको उत्तराखंड नहीं पढ़नी है, हिंदी नहीं पढ़नी है, बाकी ये सब आपको पढ़ना नहीं है। बाकी आपका जो सिलेबस है वही सब आपको इसमें पढ़ना है। और बाकी जो लेखाकार है इसमें कुल आठ पद हैं।
इक्कीस बयालीस वही है। इसमें आपको सिर्फ विश्वविद्यालय सरकार द्वारा ये आपका वाणिज्यिक ये स्नातक में अकाउंटेंसी सहित ये आपकी होनी चाहिए। इसमें भी दो घंटे की लगभग लगभग पेपर सेम ही होगा। लेख, लेखाकार। अब बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जिसमें पद है उसकी बात अब हम करते हैं। कुल पद आप देख सकते हैं यहाँ पर चार सौ सड़सठ पद हैं। दो घंटे की लिखित परीक्षा होगी। सबसे पहले दोस्तों ये देखिए आप, सहायक लेखाकार समाज कल्याण विभाग। अगर आप ऐसी जगह आप जॉब में लग जाते हैं फिर आप समझ सकते हैं कि आपकी लाइफ इस जॉब में जाने के बाद कैसी हो जाएगी। तो बाकी सब में सेम है, लड़कियों के लिए भी है पद, ये आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पर हैं तीन पद हैं। बाकी सहायक लेखाकार जिला अधिकारी चंपावत, तो जिला अधिकारी ऑफिस में यहाँ लगेगी। जिला अधिकारी टिहरी, यहाँ आपके लिए पोस्ट आई हुई है। सहायक लेखाकार जिला अधिकारी उत्तरकाशी में पोस्ट आई हुई है। सहायक लेखाकार जिला अधिकारी गढ़वाल में आई हुई है पोस्टें। सहायक लेखाकार उधम सिंह नगर में आठ पोस्टें हैं। सहायक लेखाकार जिला अधिकारी रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग में सात पोस्टें आई हैं। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि नीचे सहायक लेखाकार जिलाधिकारी पिथौरागढ़ में चौदह पोस्ट आई हैं। देहरादून में पोस्ट कम है, देहरादून वालों को थोड़ी निराशा हो गई क्योंकि तीन पद हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक है और बाकी ये इनके लिए एक पद है। सहायक लेखाकार बागेश्वर में सात पद आए हुए हैं। सहायक लेखाकार चमोली, चमोली में पंद्रह पद हैं, तो अच्छे खासे पद यहाँ आए हुए हैं। जिलाधिकारी नैनीताल, तो नैनीताल में छः पद हैं, थोड़े कम हैं। सहायक लेखाकार उद्यान एवं खाद्य प्रशासन विभाग अट्ठाईस पद हैं दोस्तों, यहाँ अगर लग जाते तो काफ़ी अच्छे, कोई ना कोई दोस्तों इस पद पर जरूर सभी लोग इसमें पहुँच सकते हैं। इसमें स्पेशल आप देख सकते हैं एक दृष्टिहीन या कम दृष्टि वो भी इसमें, इसमें लिया जाएगा। अगला है सहायक लेखाकार परिवहन विभाग, तो परिवहन विभाग में लगभग सत्रह पोस्ट आई हुई हैं, ये आप देख सकते हैं टोटल है। और सहायक लेखाकार लोक कल्याण विभाग, तो यहाँ भी नौ पोस्ट हैं। सहायक लेखाकार शहरी विकास विभाग पालिका केंद्रीय सेवा, तो यहाँ उनतीस पोस्ट है, काफ़ी अच्छे खासे पोस्ट हैं। सहायक लेखाकार शहरी विकास विभाग तीन पोस्ट हैं। सहायक लेखाकार समितियाँ, यहाँ भी चार पोस्ट हैं। और बाकी सहायक लेखाकार अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक विभाग, तो यहाँ दो पोस्ट हैं। सहायक लेखाकार जनजाति कल्याण विभाग, तो अच्छी खासी जगह दोस्तों अगर आपका इसमें चयन हो जाता है तो आपकी अच्छी खासी जॉब, अच्छे खासे डिपार्टमेंट में जॉब रहने वाली है। तो इसके लिए आप लोग जी जान लगा दें दोस्तों। ये आप देख सकते हैं सहायक लेखाकार उत्तराखंड आवास एवं नगर विकास प्राधिकरण, तो आपकी जॉब अच्छी खासी जगह लगेगी। सहायक लेखाकार कारागार विभाग में लगेगी, ये एक पोस्ट है। और सहायक लेखाकार उत्तराखंड पर्यावरण संरक्षण प्रदूषण बोर्ड देहरादून में बैठेंगे आप अगर इस जॉब में आप, अगर आपका चयन हो जाता है। पशुपालन विभाग, कृषि विभाग, और ये आप देख सकते हैं सहायक लेखाकार पेंशन हकदारी निदेशालय, तो अच्छी खासी दोस्तों डेयरी विभाग, सहायक लेखाकार पॉलिटेक्निक शिक्षा हेतु, तो अच्छी जगह आप बैठने वाले हैं। बाकी देख सकते हैं गन्ना एवं चीनी, बाकी आप कोई मतलब इसमें यह है कि ज़्यादा आपको गाँव में ड्यूटी जैसे कि जो लोग बसते हैं कि दुर्गम में नहीं जाना चाहते, गाँव में नौकरी नहीं करना चाहते, तो दोस्तों इसमें हो जाते तो ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आपकी नौकरी ज़्यादातर इसमें शहर में ही रहने वाली है। सहायक लेखाकार वन विकास निगम, अक्षय ऊर्जा विकास अभिकरण और सहायक लेख आबकारी आयुक्त, सहायक लेखाकार पावर ट्रांस corporation of Uttarakhand limited, यहाँ आपकी ड्यूटी लगेगी। बाकी सभी सब पोस्ट आए हुए हैं। वेतनमान इसमें पाँच लेवल का, जो वेतनमान बंदरोगा में भी था वही है। और बाकी जो सहायक समाज कल्याण अधिकारी आई हुई है बी डी बी के अंतर्गत लेवल पाँच की सैलरी है, वही इसमें आपको दी जाएगी। आप मतलब कि अच्छी खासी इक्कीस से बयालीस है। और इसमें अभ्यर्थी के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से वाणिज्यिक में स्नातक उपाधि अथवा ये आपके लिए BBA bachelor in business administration अथवा पोस्ट ग्रेजुएट इन अकाउंटेंसी तथा हिंदी टंकण में चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा होनी चाहिए। और इसमें भी वही है कि वो जो ऊपर आयु सीमा में उसको इसमें दी जाएगी, तो ये हर भर्ती में ये लगभग सेम ही होता है। बाकी आपकी इसमें दो घंटे की इसमें परीक्षा होगी, वही सौ क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। उत्तराखंड हिंदी आपको इसमें कुछ पढ़नी नहीं है, ये मैं आपको पहले बता दिया हूँ। ये आप देख सकते हैं कैशियर एवं सहायक लेखाकार, तो यहाँ भी दोस्तों एक पोस्ट है और अच्छी खासी लेवल की चार लेवल की आपको सैलरी दी जाएगी। वही दो घंटे की आपकी इसमें परीक्षा होगी। दोस्तों इसमें अगर आप हो जाते हैं और यहाँ इसमें अभी किसी में एक में सीसीसी भी मांगा गया था, यह है सीसीसी, ये किसके लिए है, तो ये इसके लिए है। सीसीसी भी इसमें आपका होना चाहिए इस पोस्ट के लिए। बाकी जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपसे मांग लेगा कि जैसे अभी बीपीडीओ बीपीडीओ के वीडियो के फॉर्म में मांग लेगा कि आपके पास सीसीसी है, तभी आप बीपीडीओ के लिए आवेदन कर सकते थे। तो इसी तरह से जब आप फॉर्म भरेंगे आपके लिए आपको इसको क्या करना होगा, फॉर्म भरने के लिए ओटीआर करना होगा सबसे पहले, तब आप, क्योंकि आप ओटीआर करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप उसमें फॉर्म भर पाएंगे। तो दोस्तों इसमें भी चार लेवल, इसमें भी चार लेवल की सैलरी और चार पोस्ट इसमें आई हुई है। कार्यालय सहायक तृतीय लेखा। बाकी दोस्तों कुल ये भर्ती है, इसके लिए आप इसमें सब दिया गया है। पैंतालीस प्रतिशत लाना अंक जरूरी है। खैर ये तो पैंतालीस प्रतिशत अंक लाने से चयन नहीं हो जाएगा, लेकिन मेरिट में आपको बनना होगा। आयु गणना की निश्चय एक तिथि एक जुलाई 2020 से आपकी गणना इसमें होनी है। एक जुलाई 2020 अभी चल रहा है दोस्तों, फरवरी 2021 है। आपकी आयु सीमा की गणना रहने वाली है वो है एक जुलाई 2021 से। अनापत्ति प्रमाण पत्र अगर आप विभाग में है तो ये आपको देना बहुत अनिवार्य है, ये इसमें दिया गया है। बाकी शारीरिक स्वास्थ्य, ऊर्ध्व आरक्षण, भूतपूर्व सैनिक, ये सब ऑनलाइन आवेदन के लिए आपको दोस्तों इस साइट पर जाना होता है, यहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। दस से ओ टी आर ये सबसे पहले आपको बनाना होता है। फ़ोन नंबर ओ टी आर करते समय दोस्तों इस बात मतलब कि ज़रूर ध्यान दें कि अपना नाम गलत आपने ना डाला हो, सब कुछ माता पिता का नाम, फिर बाद में फिर आपके साथ दिक्कत होती है, फिर बहुत से लोग कमेंट करते हैं, फिर आयोग को कॉल करते हैं। तो ऐसा आप बिल्कुल खुद का ध्यान रखें कि जब आप फॉर्म भरने जाएँ या किसी से भराते हो, अगर दोस्तों ऐसे काम आपको खुद ही करने चाहिए जहाँ तक है, क्योंकि फॉर्म में मतलब कि आप खुद भरेंगे, खुद चेक करेंगे कि आपके स्प्रिंग के नाम कहीं पर कुछ गलत तो नहीं है, कहीं कुछ ए का ई तो नहीं हो गया, इस तरह से कुछ अगर होता है तो आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना होता है। बाकी फ़ीस आपकी जनरल ओबीसी के लिए जो है तीन सौ रुपये ऑनलाइन फ़ीस रहेगी, बाकी अस्सी के लिए डेढ़ सौ है और एसटी के लिए डेढ़ सौ है, बाकी दिव्यांग और आर्थिक रूप से कमज़ोर ईडब्ल्यूएस के लिए डेढ़ सौ इसमें जो ये लगभग लगभग हर भर्ती में सेम रहती है। तो ये थी दोस्तों आज की जानकारी। पहले भर्ती इस हफ्ते आने वाली थी, ये आपके सामने आज ही हाजिर हो गई है। तो इसके लिए आयोग द्वारा ऑफलाइन परीक्षा के साथ साथ ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट अभी तक की मात्र एक बार ही हुआ है। तो इसमें भी अगर अभ्यर्थी कम रहते तो शायद क्या पता आयोग के द्वारा इसको भी ऑनलाइन करा दिया जाए। तो जहाँ तक आप लोग तैयारी करते रहिए, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, आपको घबराने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि आपको सिर्फ पेपर देना है और पेपर निकालना है। तो ये थी दोस्तों आज की जानकारी। अगर आपके मन में इसके अलावा कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो thank you friend, thank you so much.